होली और दिपावली ऐसे दो दिन हैं जिस दिन एनरजी बहुत ज्यादा स्ट्रॉंग होती हैं जिस दिन अगर हम उपाए करें तो वो ज्यादा अच्छे असर देते हैं ज्यादा पॉजिटिव होते हैं और महौल भी कुछ नमा होता है देखे सबसे पहले आप अपनी राशी के हिताब से अगर मेश राशी है अगर वृश्शिक राशी है और ये दो राशी मेश और व्रिश्शिक राशी अगर लाल कपड़े में चान्दी का एक चौरस तुकड़ा बांद कर अपने cash box में रखें तो financially आपके लिए अच्छा रहेगा इसी तरीके से व्रिशब राशी और तूला राशी ये लोग silver कलर के कपड़े के अंदर अगर थोड़े से हम यह बोल सकते हैं आपने सुना होगा George इसको बोलते हैं इसको बांद कर रखें इनके लिए साल भर अच्छा happy और prosperous रहेगा इसी तरीके से मिथुन राशी और साथ साथ कन्या राशी ये लोग green कलर के कपड़े के अंदर मूंग साबत की डाल और एक गोल तांबे का सिकाज simple copper का coin ये डाल कर अपने cash air में रख दीजें आपके लिए prosperous रहेगा करक राशी वाले लोग daily अपने मदर के पैर चुएं और साथी साथ रोज सुबह कच्छे मदूद का अगर तिलक लगाएंगे पचास से साथ दिनों तक होली के दिन से शुरुआत करते वे तो आपकी life में बहुत अच्छे और positive changes आएंगे इसी तरीके से अगर हम बात करें सिंग राशी के लोगों की सिंग राशी के लोग इसी तरीके से जैसे कर्प ने किया आप अपने फादर के पैर चुएं और केसर की एक डिबी अपने साथ रखें तो आपके लिए बहुत prosperous रहेगा अब अगर हम बात करें धनू राशी की और हम बात करें मीन राशी की क्योंकि आपका स्वामी है गुरू आप लोग पीले कपड़े के अंदर हल्दी की चारगांट बांद कर अपने वर्क प्लेस पे रख देंगे तो आपको दुश्मन तंग नहीं करेंगे और मकर और कुम्ष राशी वाले लूग एक ब्लूइश पोपलिश कपड़ा ले ले उसके अंदर थोड़ी सी काले तिल डाल कर आप शिवलिंग के पास 5-6 घंटे के लिए रखिए या फिर घर में शिवजी की फोटो के आगे रखिए फिर इसको अपने वर्क एरिया में र झाल